मकर संक्रांति है और ये दिन खास क्यों है इसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि महाभारत काल में भीष्म पितामह ने 8 दिनों तक मृत्यु सैया पर लेटकर मरने के लिए इसी दिन का इंतजार किया था, क्योंकि मान्यता है कि इस दिन मरने वाला व्यक्ति दोबारा कभी जन्म नहीं लेता और उसे मोक्ष की प्राप्ति हो जाती है। मान्यता यह भी है कि इस दिन सूर्य धनु राशि से मकर राशि में चला जाता है, इसी वजह से इसे मकर संक्रांति भी कहते हैं। इस दिन दान करने, तिल के लड्डू खाने और पतंग उड़ाने का रिवाज है, इसलिए यह त्योहार पूरे भारत में मनाया जाता है। आंध्र प्रदेश, केरला, कर्नाटका, तेलंगाना में इसे संक्रांति कहा जाता है। तमिलनाडु में इसे पोंगल कहते हैं। पंजाब और हिमाचल प्रदेश में इसे माघी कहा जाता है। उत्तर प्रदेश में इसे खिचड़ी और गुजरात में इसे उत्तरायण कहा जाता है। वैसे गाइस, इस शुभ दिन पर आप क्या करते हैं और आपके यहाँ इस त्योहार को क्या कहा जाता है, कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। गाइस, आज वो दिन है जब हम फक्र से कह सकते हैं कि thank God हमारे पास इसरो है, क्योंकि आज पूरी दुनिया में स्पेस के मामले में जो भारत की स्थिति है वो केवल और केवल इसरो की वजह से है और ये हमारे लिए गर्व की बात है। इसीलिए भी क्योंकि हाल ही में यूके ने जिस सैटेलाइट मिशन को अंतरिक्ष में भेजा था वो बुरी तरह से फेल हो गया। यानी कि यूके जैसा देश जिसने सालों तक दूसरे देशों पर राज किया हो, वो 1971 के बाद से कोई भी सैटेलाइट अंतरिक्ष में नहीं भेज पाया, जबकि हमारा इसरो 1980 के दशक से ही ऐसे कारनामे बार बार दोहरा रहा है। इसलिए हमारे देश के बिजनेस टाइकून आनंद महिंद्रा ने एक ट्वीट किया और लिखा कि thank God हमारे पास इसरो है, जिस पर हर भारतीय को गर्व होना चाहिए, क्योंकि जो काम बड़े बड़े देश की स्पेस एजेंसी नहीं कर पा रही है वो काम हमारा इसरो कम पैसों में बड़ी आसानी से कर पा रहा है। इसलिए गाइस, आज इस गर्व के मौके पर हमारी इसरो के लिए कमेंट सेक्शन में जय हिंद लिखेंगे और एक हार्ट भी देंगे। गाइस, दाने दाने के लिए तरस रहे पाकिस्तान के पास अब सिर्फ 3 दिन का राशन पानी बचा है। हालात इतने खराब हो चुके हैं कि 1 किलो आटे के लिए भी मारामारी शुरू हो गई है। यही नहीं, भूख से बिलबिला रहे अवाम की जान बचाने के लिए पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने अपने मित्र देश चीन और सऊदी अरब से मदद की गुहार लगाई तो उन्होंने भी अपने हाथ खड़े कर दिए, जिससे निराश होकर पाकिस्तान ने आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और अमेरिका से भी मदद मांगी। लेकिन पहले ही बहुत ज्यादा लोन देने के चलते आईएमएफ और अमेरिका दोनों ने ही पाकिस्तान की मदद करने से इनकार कर दिया। ऐसे में अब ये कयास लगाए जा रहे हैं कि हर तरफ से हताश और मजबूर पाकिस्तान भारत से आर्थिक मदद ले सकता है। लेकिन गाइज, अगर ऐसा होता भी है तो क्या हमें पाकिस्तान की मदद करनी चाहिए? कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए शेयर, सब्सक्राइब एंड लाइक। मिलते हैं अगली वीडियो में।